रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री तेर्वा अध्याय बुरे काम के लिए डर का कारण है। इसक्रोच से परंतु डर से अवश है, बरन विवेक भी यही गवाही देता है। इसलिए कर भी दो, क्योंकि वे परमेश्वर के सेवक हैं और सदा इसी काम में लगे रहते हैं। इसलिए हर एक का हक चुकाया करो। जिससे कर चाहिए उसे कर दो। जिससे महसूल चाहिए उससे महसूल दो। जिससे डरना चाहिए उससे डरो। जिसका आदर करना चाहिए उसका आदर करो। आपस के प्रेम को छोड़ और किसी बात में किसी के कर्जदार न हो क्योंकि जो दूसरे से प्रेम रखता है उसी ने विवस्था पूरी की है क्योंकि यह है कि विविचार न करना, हत्या न करना, चोरी न करना, लालच न करना और इन को छोड़ और कोई भी आग्या हो तो सब क सारांश इस बात में पाया जाता है कि अपने पलोसी से अपने समान प्रेम रख, प्रेम पलोसी की कुछ बुराई नहीं करता, इसलिए प्रेम रखना व्यवस्था को पूरा करना है, और समय को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब तुम्हारे लिए नीन से जाग उठने की घड़ी आप हुची है, क्योंकि जिस समय हमने विश्वास किया था, उस समय के विचार से अब हमारा उधार निकट है, रात बहुत बीद गई है और दिन निकलने पर है, इसलिए हम अंधकार के कामों को तजकर, जोती के हतियार बांध लें, जैसा दिन को सोहता है, वैसा ही हम सीधी चाल चलें, ना कि लीला क्रीडा और प्यक्कडपन, ना विविचार और लुच्पन में, और ना जगड़े और डाह में, बरन प्रभु ईश्व मसी को पहन लो, और शरीर के अभिलाशों को पूरा करने का उपाय न करो.